वीकेंड के उपर मैंने लिखी वी थी है कि मेरा हम लोग 15-20 दिन से बात नहीं हो रहे थी तो वो जॉब कर रहे थी गुडगाओं में तो मैं भी परिशान हो रहा था मैसेज क्यों नहीं आ रहा है तो वहां से स्टार्ट करता हूँ कि मैं सोसता था वो वीकेंड पर कैसे रहती होगी मैं सोसता था वो वीकेंड पर कैसे रहती होगी दर्दे जुदाई कैसे सहती होगी रात का सननाटा उसको खाता होगा फोन उठा कर देखती होगी कि मैसेज आता होगा मैसेज ना पाकर पु कि इसके बाद मैं लिगाता अब देखिएगा कि ना जाने कैसे वो अकेले सोती होगी और मैं गलत था जो यह सोचा करता था मैं उसको चाहता था वो औरों को चाहती थी मैं उसको चाहता था वो औरों को चाहती थी मेरे साथ तो बस टाइम बिताती थी मैं भी यह भूल करता था उसके टाइम पास पे मरता था कि मैं भी यह भूल करता था उसके टाइम पास पे मरता था वो ऐसा जाल फैलाती थी मासूमों को उसमें फसाती थी जूटी कहानी सुनाती थी जूटे ख्वाब दिखाती थी मैं उसको चाहता था जो औरों को चाहती थी वो मुझ पर महबबत का वार करती थी कि वो मुझ पर महबबत का वार करती थी कि दूसरों से सच्चा प्यार करती थी मैं उसकी महबत का कायल था जब आयने मैं खुद को देखा तो मैं घायल था कि मैं उसकी महबत का कायल था आयने मैं खुद को देखा तो मैं घायल था जमाने के सामने मुझे प्यार बताती थी कि जमाने के सामने मुझे प्यार बताती थी, पलक जबकती नए यार बनाती थी, पर कैसे भूलूं उसकी बातें, वो रोती थी, सिसकती थी, मर मिटने की कस्में खाती थी, वो खुद को मेरी दीवानी बताती थी, मैं उसको चाता था जो औरों को चाती थी, मुझको एक खुबी तेरी खाती थी तू औरों को जल्दी भाती थी मुझको एक खुबी तेरी खाती थी तू औरों को जल्दी भाती थी उससे बहाना बनाती थी दूसरों से मिलने जाती थी मैं वक्त पर आता था तू इंतजार करवाती थी मेरे साथ भीगने पर तबीयत क्राब हो जाती थी कितने मन से मेरी बाते सुनकर जाती थी बात मैं हसकर औरों को सुनाती थी मैं उसको चाता था जो औरों को चाती थी thank you everyone